जहाँ आप वोट डालने जाते हो आप वहीं पे जाएए आपके वैक्सिनेशन का वहां पे हमने इंतजाम किया हुआ है polling center जो होता है वो लगबग घरों के बहुत passe होता है walking distance पे होता है तो लोग बड़े अराम से चलके वहां पे walking distance अपने घर के बगल के वो कर सकते हैं तो इसका पूरा खाका के इस तरह से बनाया गया इस पूरे अभ्यान का आज से दिल्ली के 70 वाड के अंदर ये शुरू किया जाएगा दिल्ली में 272 वाड हैं और दो विधानसवाएं ऐसी है जहां पर वाड नहीं है तो मोटे-मोटे तौर पे अगर वहां भी चार-चार मानने तो 280 वाड मान लीजिए आप दिल्ली में मोटे-मोटे तौर पे 280 वाड हैं हर हफते 70-70 वाड के इंदर ये अभियान चलाया जाएगा इस हफते 70 वाड के अंदर अगले हफते 70 वाड के अंदर तो एक तरह से चार महिने के अंदर ये पूरा अभियान कम्प्लीट हो जाएगा तो आज जिन 70 वार्ड के अंदर इसकी शिरुवात की जा रही है आज पहला दिन है आज वहां के बीलो को बूथ लेवल आफिसर को उन 70 वार्ड के बूथ लेवल आफिसर की ट्रेनिंग की जा रही है ये booth level officers अगले दो दिन तक अपने अपने booth में हर घर में जाएंगे हर घर में जाके उनसे पूछेंगे आपके घर में 45 साल से उपर की उम्र के कौन है उनके पास voter list भी होगी, voter list से भी पता चल जाता है 45 साल से उपर के कौन है लेकिन मान लिजे किसी का vote नहीं भी बना हुआ तो उस booth में आने वाले सभी घरों को cover किया जाएगा हर घर में जाके पूछेंगे आपके घर में 45 साल से उपर के कौन है क्या उनको vaccine लग चुका है अगर उन्हें vaccine नहीं लगाए तो वो उन्हें vaccination लगवाने का slot दे के आएंगे कि आप polling station पे इतने बज़े आके अपना vaccine लगवा लिजेगा तो अलग-अलग लोगों को अलग-अलग slots मिलते जाएंगे जो लोग बिलकुल ही मना कर देंगे कि हमें vaccine नहीं लगवानी तो booth level officer उनको मनाने के कोशिश करेंगे उनको बैठ के मनाने के कोशिश करेंगे vaccine लगवा लिजेए करोना के खिलफ यही एक effective उपाए है और केवल booth level officers नहीं जा रहे हैं इसमें team बनाई जा रही है तो दो तीन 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 लोगों की हर booth level officer के साथ civil defense volunteers को भी लगाया जा रहा है तो दो दो तीन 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 लोगों की team जाएगी हर एक के घर पे और उनको slots देके आएगी तो आज booth level officers की training हो रही है कल ये लोग अपने अपने booth पे जाएंगे घर घर में जाएंगे और परसों के slots देके आएंगे परसों भी जाएंगे अगले दिन के slots दो दिन booth level officers घूम के अपना booth complete कर देंगे और ये वाले दो दिन के अंदर अगले दो दिन के अंदर वो उनको vaccination लगेगा फिर हम ये देखेंगे कि जिन जिन को हमने slots दिया था वो सब vaccination लगवाने के लिए आए की नहीं आए जो जो लोग नहीं आए उनके घर में दुबारा जाएंगे दो राउंड लगेंगे उनके घर में दुबारा जाएंगे और उनको कहेंगे कि प्लीज आईए vaccine लगवाईए और अगले दो दिन उनके घर में भी complete किया जाएगा तो पांच दिन की cycle सतर वाड में पांच दिन की cycle ये चलेगी और फिर अगले हफते फिर अगले सतर वाड के अंदर तो इस तरह से ये पूरी दिल्ली को एक साथ carpet उसकी तरह कवर करने का प 45 साल की उम्र के ऊपर वैक्सिन लगवाना चाहते थे हमने उनके घर जा जाके उनको invite करके वैक्सिन लगा दिये जो जो लोग आना चाहेंगे हमने खूब सारी एरिक्षा का इंतजाम किया है लोगों को घरों से vaccination center तक polling center तक लाने के लिए एरिक्षा का पूरी दिल्ली में जो जो लोग आना चाहेंगे उनको उनके एरिक्षा के जरीए उनको लाए जा सकता है तो ये एक तरह से चार हफ़ते में हम ये कह पाएंगे कि पूरी दिल्ली में 45 साल से उपर की उम्र के लोगों को first dose लग चुकी है इसके बाद तीन महीने बाद जो भी केंदर सरकार की experts क गाइड्लाइन है कि अगली vaccine जब भी लगनी है तो दो महीने तीन महीने बाद एक ये दूसरा round दुबारा इसी तरह से polling center के उपर चलाएंगे और दूसरी vaccine भी इसी तरह से एक महीने के अंदर हम पूरी दिल्ली को लगा देंगे जब हमारे पास 18 से 44 साल की उम्र के लोगों से 44 साल की उम्र के बच्चों को लोगों को भी युवाओं को भी हम वैक्सिन लगा देंगे तो मैं आज सबसे अपील करता हूं कल से बूथ लेवल ऑफिसर्स हमारे उनकी टीम आपके घर पे आएगी और सब लोग बहुत महिनत कर रहे हैं सबसे अपील है जब आपके घर में हैं आप उनका स्वागत्पी कीजिएगा और बढ़ चड़के वैक्सिन लगवाई है क्योंकि यही एक तरीका है जिससे हम अपनी दिल्ली को करोना से बचा सकते हैं नमस्क्राइब तो यह से दिल्ली की सीम अर्विन केजरिवाल जोनोंने वैक्सिनेशन को लेकर दिल्ली की जंता को नई खुशकबरी दी है नए अभियान चला रहे हैं जिसके माध्यम से पोलिंग पर वैक्सिनेशन की कारिक्रम की शुरुबात की जाएगी ताकि लोग अपने घरों के पा पर वाल ने इस बात की जाएगी दिल्ली के सीम केजरिवाल ने प्रेस कॉन्फरेंस कर इस बात की जाएगी ती और इसके बाद एक बार फिर से रुख करेंगे खबरता बर्दोर्का